कि हाइ अब्रिवन आप सभी का स्वाओत है संजीश और राइटे एक यूट्यूब चेनल में कि करेstate हाई अब्रिवन आप सभी का स्वाओत है सब्सक्राइटे कि यूट्यूब चेनल में कि क्लास में हम लोग कभर करेंगे कि how to draw a spiral spiral कैसे draw करते हैं जी यहाँ पे question है drawing archimedian a spiral having maximum और minimum radius is 80 mm and 30 mm respectively for one convolution यानि हम लोग सो करेंगे यह spiral इसके पिछले क्लास में हम लोग ने spiral से related question solve किये जिसमें यहाँ पर दिखिए यहाँ पर one convolution बोला है लेकिन पिछले क्लास में जो हम लोग ने अगर यह वीडियो नहीं देखें तो चाहिए चैनल पर विजिट कीजिए या इस वीडियो के description में इसका लिंक मिल जाएगा वहाँ से देख सकते हैं तो इस क्लास में हम लोग देखेंगे यह दूसरे तरीका से स्पार्लिस कुछ लोगह और करेंगे यह यह देखें इसमें एंगल का बात किया तर किका तो अंगे ie की ये यह विधाव अग नगरी का है हम लोग यहां से यहां से हम लोग एक प्रोपर कर दीजिए तो यह आपका हो गया है और CMM का देन देखिए फिर नीचे भी एक है क्या है एक छोटा वाला कितना रेडियस है आपका इसका 30 mm है तो 30 mm का हम लोग दूरी लेंगे और 30 mm का दूरी लेकर फिर इसी को सेंटर मानते हुए हम क्या करेंगे यहां पर एक और छोटा सा सर्किल हम लोग सो कर देंगे क्लियर हुआ जी इतना समझ में आप देखिए इतना फाइनल होने के बाद ही देखिए एक ही सेंट के को एक ही बिंदू को केंदर मान कर हम लोग क् की पर दो सर्किल का निर्माड करेंगे अब इसको हम लोग एक ना मैं ऐसे इसको देदेते आँ इस इसर्किल को कितना दो भाग में बाट दिया अब अगले स्टिप में देखिए क्या करते हैं इतना तक तो हम समझ गया अभी देखिए इसके बाद यह जो पॉइंट है जी जो से केंद्रवींदू है इसपे हम लोग दिख practiced art part connecting या तो बारद में किलीरु earn तो हम लोगों पिछले class में हम लोग जो कोशन का solution थे इसमें बारद भाग बाट के बताया है तो द्वहान आट पार्ट में कैसे बाढते हैं तो हम जानते हैं जी केंद्र पे कितना सेंटर पे कितना डीडिका एंगल बनता है पाइंट को एक सी किल में रख लिएоном को कित्ना स्वाट या अगले 5 step में अभी हमको बातना कीता है जी आठें पार्ट में तो यह परतिक ब्लोग को दो पार्ट में घना देखेहें यहाँ प्र JOE एंगल इनंतराख कीतना झाए था फोंतराइस डिगरी तो फोंतराइस डिगरी का हम यहाँ पे करें चांद की सहाइता से तुम खोड़ कर लेंगे और मेजर करने के बाद इसको इस टाइब से हम लोग इवलब आपट सो कर देंगे और फिर हम हम तो हम लोग शेंटर पर कितना पार्ट बार दिए जी यह केंद्र पर आठ पार्ट वेश बार दिए दिया है अब इसको हम लोग यहां से हम लोग नमाकित कर देंगे तो यह वन हो गया यह टू ठीरी फोर फाइफ सिक्स सेबन और आपका यह फाइनली एट हो गया जी किलियर हुआ इतना फाइनल होने का आप देखिए यह सर्किल को कितना आठ पार्ट वे बाटे हैं तो यहां स लेके यहां तक यह जो दूरी है यह बड़ा वाला सर्किल का जो परेदी है और छोटा वाला सर्किल का जो परेदी है इन दोनों के बीच का जो दूरी है इन दोनों का जो बीच का दूरी है हम लोग इसको आठ भाग में बाटेंगे और उसी को अगर इसी को हम लोग यह बा पार्ट बाटते जी बारब पार्ट में तो ध्यांस देखिएगा इसका हम लोग मेजरमेट माप लेंगे यह टोटल कीतना होगा जी कि अब का 50 होगा अब 50 को हम लोग हम लोग आठ पार्ट में बाटेंगे तो कितना होगा जी आठ छक और तालिस यानि छे पॉइंट कुछ आएगा जी तो यहां से हम लोग छे पॉइंट टू आएगा तो हम लोगभाग छे एमेम मान के ही हम लोग मार्किंग कर लेंगे तो यह पॉपर सबको मार्किंग करने छे दूना बारा छे तिर का ठारा छो चो के चो विस छो पचे तीस छा चक छत्ति छा सते बे आलिस हुपर एथ कट यह आपका हम लोग मार्किंग कर दिये देन मार्किंग करने करने कर आवलाश से नहीं यह एक हो गया यह ट्रो यह तीन चार पाँट ठीख सत और यह आपका जो हुगा जो यह हमारा क्या है जी आथ का मतानल के हैं इतना जब कि लियर हो गया तो आब आगे धियां से देखिए यह जो एक दो तीन इस तर जो यह पॉइंट मार्किंग किया है न जी इसी पॉइंट का हम लोग का सबसे ज्यादा काम है अब देखिए अब कमपास लेंगे यह केंद्र पे रखेंगे इसको हम लोग नाम दे देते हैं और यह वाला हमारा यह जो से हम लोग यह क्या करेंगे इस टाइप से हम लोग ग्राफ सो करेंगे क्लियर वाल अब ओ से लेके दो का दूरी भर यह कमपास में और यहां से यह ऐसे ग्राफ सो करेंगे अब ओ से लेके थिरी का हम लोग दूरी भरेंगे कमपास में और यहां से इस तरह से हम लो ग्राफ सोगें क्लियर होगा है यह तीन से यानि देखिए वो से लेके वन से लेके तो वन वाला में ही जाके टॉच करेगा तो यहीं तक हम लो स्टॉप कर देंगे जी उसके आगे नहीं बढ़ाएंगे हम लो फिर यह टू आप पर आगे इस थीर इसी तरह हम सबको ऐसे जीसे यह चार है तो हम लो यहां से ग्राफ चार रेखा तक हम लो लाके एड़िस्ट कर लें देख रहा है नहीं यहां पर चार पर आखे उसी तरह यह पांच है तो यह आपका फाइनली पांच पर आ गया यह छे है तो यह आपका छे वाले पॉइंट पर आ गया और यह आपका 7 है तो 7 वाला पॉइंट पर आ गया और यह वाला तरह 8 है तो आपका फाइनली होई गया जो देखे जो जहां पर आके टुच किया है जैसे यह पी हो गया यह वान पर तो इसको हम लोग P1 के नाम से जानते हैं ये 2 पे आया तो इसको P2 इसको हम लोग P3 ये वाला P4 ये वाला P5 ये वाला पॉइंट P6 ये वाला हमारा P7 और ये जो पॉइंट है जी खोइंट में यहां से यह ता यह हमारा इसको P8 हो ओगा है । किलीर हो है है इत्सकों इतना जब क्लीर हो जाने के बाद से फ्रेंच करव लेंगे और फ्रेंच कर तो इसको कि यो हुज है यहак हर एक पॉइंट को या चाहते तो इस पी से पी पॉइंट है न जी ये पी से पी वन को मिला ये फिर पी टू को फी थिरी पी थिरी को नहीं तो ये आपके पास ये फ्रेंज कर्म जिनके पास होगा तो फ्रेंज कर्म की सहायता से भी मिला सकते हैं जिनके पास फ्रेंज कर्म न लेके पीवन से लेके अब पीटू को मिला दीजिए अब पीटू को पीठीरी से इसी तरह करके ध्यान से मिलाएंगे जी अगर जिनको आपको लोग को अगर ज्यादा इथी है दिकत हो रहा है अगर फ्रेंच कर्व नहीं आप लोगे पास तो फ्री हेंड आसानी से भी मिला सकते हैं इसी तरह सभी पॉइंट को एक दूसरे से मिला देंगे जी कोई है कि नीचे वाला से भी मूव हो सकता है कोई है उपर वाला भी पॉइंट से मूव होगा जी देख रहा है न जी यहीं आपका क्या है एस्पाइरल कर्व यहीं है यह जो हमारा रेडी हो रहा है यह सभी को पी वन से पी टू पी थी पी फॉर पी फाइव पी सिक्स यह जो भी पॉइंट मिला रहा है यहीं हमारा क्या है जी इन भॉलूट कर्व के नाम से जाना जाता है तो यहीं देखिए वन राउंड एक राउंड आ चुका है देख रहे हैं यहां से स्टार्ट होगा फिर यह से मूव करते हुए यह कर्व हमारा फाइनली यहां तक आ गया तो इसी को वन कन्वालूशन के नाम से जानते हैं अग यह दो बार राउंड होके आ जाता यह एक राउंड होके फिर यहां पर आ जाता तो यह टू कॉन्वालूशन के नाम से जानते हैं तो ओके फ्रेंड्स यह फाइनली क्या हुआ जी हमारा रेडी हो चुका अब इसका चाहते हैं यह जो सर्किल इसका डाइमेंशन भी यहां सोग कर सकते हैं या नहीं भी सोग कीजिए कोई प्राब्लम नहीं है तो ओके फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में सेयर कीजिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगले क्लास में इसी तो रखा और भी नेक्स्ट अगले क्लास में